हेलो फ्रेंड्स, स्वागत था आपका अपने यूट्यूब चैनल पर आज के वीडियो नीट यूजी 2022 कैडिटेट्स के लिए इंपोर्टेंट है गाईज एक अर्जेंट ओफिशल नोटेस जारी किया गया है एन एमसी के थूँ तो वही आज मैं आपको बताने वाली हूँ तो नीट यूजी 2022 मेडिकल स्टुडेंट्स और जो मेडिकल कॉलेज़स है उन सभी के लिए इंपोर्टेंट है गाईज आगी चलने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए है तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लिजेगा ताकि आपको नेट यूजी ओल इंडिया कोटा और स्टेट कोटा से रिलेटिड की हर टाइप के इनफोर्मेशन टाइम टू टाइप मिलती रहे अब देखे गाईज हम बात करते हैं आप सभी को पता है अकेडमिक शेशन 2022-23 का आप जो है स्टार्ट हो रहा है तो यह जो अकेडमिक शेशन है इसके अंदर कुछ फैसिलिटीज है जो कोलेज की तरू स्टेट गोर्मेंट की तरू और सेंट्रल गोर्मेंट की तरू प्रो रहा है तो यह जो चीजों की निग्राने के लिए हर कोलेज में आपको जो है कैमरे मिलेंगे तो देखे एक बुर ओफिशल नोटिस देख लेते हैं तो जू कैस्ट यह जो नोटिस है यह सब्स्टेट और यूर्टिस के लिए है ठीक है सब्स्ट्रीज में एपलिकेबल होगा यह तो इसके अंदर क्या दिया है टू अपग्रेड ने बैंडविट्ट इंटरनेट की स्पीड जो है वह अपग्रेड करने के लिए बए अच् के अंदर चामराज जो है वो इंस्टोल करने के लिए तो यहां पर डिरेक्ली दिया है काइंडली रेफर अफोर मेंचेंड लेटर इसुट बाइ नंसे रिगार्डिंग इंस्टॉलेशन अप्सीटीवी केमराज इं मेडिकल कोलेज प्रिमाज इस दे एक्टिवीटीवी केमर जाज इस निषग्सेज़ लिए करामने कोलेज में इस अप्रिमाज की बाइसटong आड्र में इस्टार इस निषग्स अजोरेज प्लतिवैंek लिए इंस्युण बेस्टंड इस्टन इस. on the service availability performance and reliability colleges में योज existing bandwidth MBL और ILL and in event of any future bandwidth requirement NMC will inform the colleges तो guys यह है आपका जो college में CCTV camera है उसके recording है कि सभी college में होना चाहिए speed भी यहाँ पर दी गई है minimum speed 100 Mbps की होनी चाहिए उससे कम के speed नहीं होनी चाहिए ठीक है तो यह सभी college institutes के लिए भी है सभी students के लिए भी है ताकि वो पहले से aware हो जाए कि ऐसे facility उनकी college में है उनकी निगरानी के लिए तो कोई भी ऐसे activity वो ना करें ठीक है फिर भी guys के इस चीज को लेकर आपको doubt होता है तो comment के जरीए पोच सकते हैं आपका जो academic session है वो 21st November से आपका start हो रहा है ठीक है क्योंकि academic calendar जारी हो चुका है जिससे related already में वीडियो बना चुकी हूँ फिर भी अगर आपको कोई doubt होता है तो आप comment के जर यह पोच सकते हैं वीडियो पसंद आए तो like और share जरूर कीजेगा चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूले तो जल्द ही मिलते हैं next new update के साथ तब तक के लिए thank you guys